रशिया और यूक्रेन के बीच युद्ध से दुनिया के देशों को आर्थिक नुकसान हो रहा है, लेकिन प्रदेश के गेहूँ उत्पादक किसानों को बड़ा फायदा हो रहा है। इस बार किसानों का गेहूँ खुले बाजार में समर्थन मूल्य से पाँच सौ रुपये अधिक में बिक रहा है। देखिए खास रिपोर्ट। मंडियां आबाद है और प्रतिदिन लगभग बीस हजार क्विंटल तक गेहूँ मंडी में पहुँच रहा है। व्यापारियों का कहना है कि युद्ध के कारण रूस और पड़ोसी देशों से दुनिया के अन्य देशों में भेजा जाने वाला गेहूँ बंद हो गया है। इसी कारण दूसरे देशों ने भारत से गेहूँ खरीदने प्रारंभ कर दिए हैं। इसी वजह से विदेशों में भारतीय गेहूँ की मांग बढ़ गई है। संभव है कि भविष्य में यह गेहूँ लगभग तीन हजार क्विंटल तक पहुँचे।
पिछले बार गेहूँ के भाव 1800 से लेकर उन्नीस सौ रुपये उन्नीस सौ तक थे और इस बार अभी बाईस सौ से लेकर चौबीस सौ पच्चीस सौ रुपये है। एक्चुअली रूस और यूक्रेन विवाद के बीच में भारतीय गेहूँ को नए विदेशी बाजार प्राप्त हो रहे हैं। रूस और यूक्रेन का गेहूँ निर्यात पाँच से छः लाख टन प्रतिवर्ष है और उनकी आपूर्ति ठप होने से भारत गेहूँ का दूसरा बड़ा उत्पादक देश है। बांग्लादेश, पाकिस्तान, फ्रांस, ईरान, श्रीलंका गेहूँ के मुख्य आयातक देश हैं और चूँकि यह देश हमारे इंडिया के करीब हैं, इसलिए हम इनको और अच्छे से मतलब कम रेट पे एक्सपोर्ट निर्यात कर सकते हैं। गेहूँ का निर्यात हमारे हिसाब से इस बार लगभग सत्तर लाख टन होने की उम्मीद है।
पिछले दस पंद्रह दिन से गेहूँ, नया गेहूँ चालू हो गया है और प्रतिदिन अठारह से बीस हज़ार कुंटल की आवक हो रही है। गेहूँ की क्वालिटी भी अच्छी आ रही है और साथ ही साथ गेहूँ के रेट भी जो पिछले साल की तुलना में तीन सौ चार सौ रुपये प्रति क्विंटल बढ़ा है। अभी अगर हम एक देखा जाए एवरेज रेट तो बाईस सौ, साढ़े बाईस सौ, हाईएस्ट चौबीस सौ तक भी गेहूँ बिका है। तो ये मान के चलिए कि गेहूँ के रेट और आगे बढ़ना ही है। किसानों को अपनी फसल का उचित मूल्य भी मिल रहा है और उसी दिन नकद भुगतान भी हो रहा है। इसलिए अभी कंटिन्यू गेहूँ की आवक बनी हुई है हमारे यहाँ पे। खरगोन ज़िले से भी आ रहे हैं, कुछ आसपास बुरहानपुर साइड से भी आ रहे हैं, इधर हरदा खिरकिया तरफ से भी आ रहे हैं। काफ़ी जगह किसान आ रहे हैं अपने यहाँ पर।
गेहूँ की बम्पर आवक से खंडवा की मंडी गुलजार हो रही है। वहीं पिछले वर्षों के मुकाबले इस बार गेहूँ की आवक फरवरी से ही शुरू हो गई और मार्च में आवक का आंकड़ा रिकॉर्ड बना रहा है। सरकार द्वारा समर्थन मूल्य से अधिक दाम मिलने से मंडी में वाहनों की कतार लग रही है। Bureau report, MP news TV, Khandwa.